नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं गोल्ड की। कल हमने जिस तरीके का इसमें एक ट्रेंड देखा है, मार्केट ने ओपनिंग की थी अपनी और उसके बाद कोई ओपनिंग भी कुछ इस तरीके की नहीं थी कि बहुत ज़्यादा ऊपर या नीचे गैप डाउन या गैप अप ओपनिंग इसने दिखाई हो। मार्केट ओपन हुआ और बहुत ही धीरे धीरे इसमें एक आ, मतलब बहुत ही एक स्लो ट्रेड दिखाया था, पर वो स्लो ट्रेड भी एक डाउनवर्ड ट्रेंड में था, जो आपने आप यहाँ पर बहुत क्लियरली देख सकते हैं कि ये एक डाउन साइड आई, थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश करी, एक और नया लो लगाया, फिर और ऊपर जाने की कोशिश करी, एक और नया लो लगाया, और उसके बाद सिल्वर में एक बाइंग चल रही थी इस टाइम, और पर गोल्ड में हमने कहीं पर भी कुछ ऐसी स्ट्रेंथ बनती हुई नहीं देखी और मार्केट जो था वो इन लेवल्स पे क्लोज हो गया। अभी करंट प्राइस इसका चल रहा है सैंतालीस हज़ार आठ सौ चालीस का। और इसमें मैं आपको बताता हूँ, मैंने आपको कल भी बताया था जो मैंने वीडियो बनाया था कि इसमें जो ये नीचे की एक डाउनवर्ड्स एक ट्रेंड जो ये लेके चल रहा है, उसमें इसे सैंतालीस हज़ार छः सौ के आस, छः सौ से छः सौ पचास के बीच का एक लेवल ज़रूर अचीव हो जाना चाहिए डाउन साइड में। अभी भी सेलिंग कंटिन्यू है। अगर आप कल से अभी तक उस सेलिंग पोजीशन में बैठे हुए हैं या मतलब वेट कर रहे हैं, आपका खुद का भी अपना यही व्यू है कि मार्केट में जो है वो सेलिंग कंटिन्यू रहनी चाहिए, तो इसमें अभी सेलिंग और बाकी है। आज फ्राइडे है, काफ़ी एक अच्छी सेलिंग शायद आज मिल जाए। और देखिए ऊपर में स्ट्रेंथ गोल्ड में जब तक कोई नज़र नहीं आ रही है कुछ, या तो न्यूज़ आ जाए, कुछ ऐसा हो जाए, आ, मतलब चार्ट्स पर कुछ इस तरीके के, के कोई इंडिकेशन नहीं है जो इसमें एक स्ट्रेंथ शो कर रहे हो। बहुत ही एक स्लो ट्रेड है, डाउनवर्ड साइडवेज ट्रेड में ये अभी काम कर रहा है। ये मैं पंद्रह मिनट के चार्ट पे अभी आपको दिखा रहा हूँ। और देखिए इसमें मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि नीचे में सैंतालीस हज़ार छः सौ का लेवल अचीव होता हुआ अभी भी बहुत क्लियरली शो हो रहा है। कहीं पर भी ऐसा भी कुछ देखने को नहीं मिल रहा है कि बहुत एक रिस्क में जैसे गोल्ड आ गया हो कि यार अब क्या होगा। मार्केट में गोल्ड एक जो एक नया लो लगा रहा है उससे थोड़ा थोड़ा एक इसमें एक ट्रेड बन के आ रहे हैं जो इसे अपने लोअर लेवल से सौ डेढ़ सौ पॉइंट का एक जंप ज़रूर दिखा रहे हैं, पर वो वो ट्रेड है जो मार्केट में पूरे दिन बने रहेंगे, वो किसी एक डाउनवर्ड ट्रेंड के अगेंस्ट नहीं है। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये बना, यहाँ ये बना, यहाँ ये बना, यहाँ ये बना, यहाँ ये बना, अभी भी ये कंटिन्यूसली ये डाउन ट्रेंड में है और बिल्कुल अपने लो लेवल के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। देखिए इसमें मैं आपको बताता हूँ कि सैंतालीस हज़ार छः सौ के आसपास का लेवल बहुत ईजिली अचीव हो जाएगा। ये चीज़ मैंने आपको कल भी मैंने आपको वीडियो में बताई थी, जब ये अड़तालीस हज़ार मेरे ख्याल से एक सौ कुछ पे इसकी क्लोजिंग जो थी, मैंने वहाँ आपको बताया था कि सैंतालीस हज़ार छः सौ तक का लेवल बहुत ईजिली अचीव हो जाना चाहिए। देखिए और दूसरी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी ये आठ सौ पैंतालीस चल रहा है, इससे लगभग एग्जैक्ट दो सौ पॉइंट ऊपर आप समझिए forty eight thousand forty five के ऊपर अगर ये सस्टेन कर जाता है दस पंद्रह मिनट, तो आप गोल्ड से एग्ज़िट कर जाइए।
और अगर नहीं करता तो आप इसमें आप सेलिंग की पोजीशन को कंटिन्यू रख सकते हैं, कोई रिस्क नहीं है, कोई बहुत बड़ा रिस्क नहीं है। एक सेलिंग इसमें कंटिन्यू है, मार्केट में डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है, सैंतालीस हज़ार छः सौ छः सौ पचास का एक टारगेट है। आप एक चीज़ ध्यान में रखिए, अड़तालीस हज़ार पैंतालीस के ऊपर मैं आपको सस्टेन के लिए कह रहा हूँ, अगर ये सस्टेन करता है इसके ऊपर पंद्रह बीस मिनट, दस पंद्रह मिनट, मतलब कुछ एक टाइम फ्रेम जो कुछ ठीक सा बहुत ही हाईली वोलेटाइल हो, वहाँ पर सिर्फ एक ब्रेक किया और वापस नीचे आ गया, उस तरीके से नहीं, मतलब एक अड़तालीस हज़ार पचास तक के लेवल पे गया और पचास के आसपास के कुछ लेवल में इसने अपने आप को सस्टेन किया। मतलब आप पंद्रह मिनट का एक टाइम फ्रेम ले लीजिए कि पंद्रह मिनट तक अड़तालीस हज़ार पचास या उससे ऊपर तक ही अपने आप को सस्टेन करके रखता है, तो आप गोल्ड से एग्जिट कर जाइए। अदरवाइज़ इसमें बने रहिए, कहीं से कहीं तक का कोई रिस्क नहीं दिख रहा। मार्केट जो है वो एक डाउनवर्ड स्टैंड में है, वो इसमें चलता जा रहा है। देखिए पंद्रह मिनट का ये टाइम फ्रेम था, मैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे आपको बताता हूँ। यहाँ भी आप देखेंगे कि एक सेलिंग इसमें कंटिन्यू है, ये सेलिंग अब इस तरीके का एक पैटर्न इसमें चल रहा है। तो अड़तालीस हज़ार पैंतालीस का ये जो मैं आपको लेवल बता रहा हूँ स्टॉप लॉस का, इसे आप मान के चलिए और इसमें सेलिंग में बने रहिए। देखिए, और मैंने जो आपको टारगेट का लेवल बताया है वो है यहाँ पर, आ, ये लेवल मैंने आपको टारगेट का बताया, ये आपका टारगेट लेवल है, ये जो रेड लाइन है, ये आपका बहुत इजीली अचीव हो जाना चाहिए। देखिए यहाँ और इसके नीचे भी आ सकता है, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, इसके नीचे भी इसके आने के चांसेस हैं। देखिए मैं आपको ये चीज़ें क्यों बता रहा हूँ, इसमें जो एक रिवर्सल आएगा जो इसके ट्रेंड को ही चेंज कर देगा। अभी जैसे अल्टीमेटली अगर हम देखें तो इसमें एक ऊपर की साइड में एक ट्रेंड बन रहा है इस तरीके का, ठीक है, और अभी ये एक इस कंसोलिडेशन फेज में हम इसे देख सकते हैं। ये तो हो गया कि ये एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, यहाँ पर 600 के आसपास आने के बाद हो सकता है इसमें एक वापस इसे एक सपोर्ट मिलना शुरू हो जाए, क्योंकि ये इसका एक रेजिस्टेंस लेवल बना था और वही इसका अब ये सपोर्ट लेवल बन सकता है। ऐसा चार्ट्स इस तरीके का एक, एक ट्रेंड फॉर्म कर सकते हैं। करेंगे या नहीं करेंगे वो वहाँ पर जाने के बाद पता चलेगा कि क्या मोमेंटम है, बाइंग का है, सेलिंग का है, वो तब पता चलेगा। पर इसमें जो अल्टीमेटली जो एक रिवर्सल आएगा वो आएगा four seven three seven zero पर, यहाँ पर ये डाउन साइड आएगी इसकी। तो जब तक ये इस लेवल को ब्रेक नहीं करता तब तक हम अगर ऊपर में बेच रहे हैं तो हमें एक थोड़ा थोड़ा नीचे जहाँ भी हमें एक प्रॉफिट मिले हमें वहाँ पर बुक करके निकलता रह, निकलते रहना चाहिए। देखिए अगर इसमें कुछ टर्न आएगा तो हम उस चीज़ का एक आ, मानेंगे कि इसमें एक टर्न आना शुरू हो गया तो अब हमें निकल जाना चाहिए। जो सेलिंग प्राइस है वो हमारा अड़तालीस एक सौ चालीस के आसपास का है और अभी इसमें करंट प्राइस जो चल रहा है वो सैंतालीस आठ सौ चालीस चल रहा है। तो अभी और ज़्यादा इसमें सेलिंग एक्सपेक्टेड है, करीब दो सौ ढाई सौ पॉइंट की बहुत इजीली इसमें एक डाउन साइड दिख जानी चाहिए। उसके बाद ही अगर इसमें टर्न आना शुरू हुआ तो हम तब देखेंगे, पर उससे पहले इसमें कहीं से कहीं तक कुछ ऐसा आ, व्यू नज़र नज़र नहीं आ रहा है, फिर पैटर्न इस तरीके से फॉलो नहीं कर रहे कि ये ऊपर की तरफ जाएंगे। तो गोल्ड में फ़िलहाल और कुछ अभी बताने का नहीं है, कुछ अगर होगा तो मैं आपको अपडेट ज़रूर दूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।